नमस्तुभ्यम दर्शकों, जय माँ लक्ष्मी। आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसी हैं आप सब? मैं आशा करती हूं दर्शकों आप सभी स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों आप सभी जानते हैं कि 15 मई दिन सोमवार को ज्येष्ठ माह Krishna पक्ष की एकादशी तिथि है। एकादशी का दिन और सोमवार का दिन, एकादशी के दिन भगवान श्री हरि विष्णु और माँ लक्ष्मी का पूजन किया जाता है। माना जाता है कि इस दिन यदि हम श्री हरि विष्णु को प्रसन्न कर लेते हैं तो हमारे जीवन की सभी कामनाएं पूर्ण होती हैं। और जहां पर भगवान श्री हरि विष्णु विराजमान होते हैं वहां पर माता लक्ष्मी स्वयं ही विराजमान होती हैं, क्योंकि माँ लक्ष्मी श्री हरि विष्णु के कहीं के बिना कहीं भी नहीं जाती हैं। यदि आप माँ लक्ष्मी को प्रसन्न करना चाहते हैं तो एकादशी का दिन अति उत्तम होता है। घर की महिलाएं, स्त्रियां इस उपाय को अवश्य ही करें, क्योंकि घर में जो बेटी होती है, लक्ष्मी होती है, घर की माँ होती है, वह माता लक्ष्मी का ही स्वरूप होती है। ऐसा माना जाता है जिस घर की लक्ष्मी प्रसन्न होती है उस घर में माता लक्ष्मी का निवास स्थायी रूप से होता है। यदि आप भी अपने घर में माँ लक्ष्मी को स्थायी रूप से वास कराना चाहते हैं, माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त करना चाहते हैं, तो गौ माता को एक छोटी सी चीज आपको खिला देनी है। इसे खिलाने मात्र से ही आपके जीवन की सभी कामनाएं पूर्ण होंगी और माता लक्ष्मी का आपके घर में स्थायी रूप से वास होगा। माता लक्ष्मी आपके घर में वास करेंगी और आपके घर को धन धान से परिपूर्ण कर देंगी। कहा जाता है कि जिस घर में एक बार माता लक्ष्मी निवास कर लेती हैं वहां पर देवी दरिद्रता फिर कभी भी नहीं आती है। और माँ लक्ष्मी जहाँ पर निवास करती हैं वह घर बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसे ही माँ लक्ष्मी किसी के घर कभी भी वास नहीं करती हैं। माँ लक्ष्मी को अपने घर में स्थायी रूप से वास कराने के लिए कई तरह के उपाय और जतन किए जाते हैं। इसी में से एक उपाय है, गौ माता को आपको एक छोटी सी चीज़ खिला देनी है। क्या खिलाना है? सुबह स्नान आदि से निर्वृत्त होकर आपको क्या करना है, आटा गूंथना है। आटा बिना नमक का गूंथना है और उस आटे में आपको थोड़ी सी हल्दी मिला लेनी है। उसकी रोटी बनाकर आपको क्या करना है, उस पर थोड़ा सा गुड़ और चने रखकर आपको गौ माता को खिला देना है। और गौ माता को खिलाते समय आपको माता लक्ष्मी का स्मरण करना है। आपकी जो भी कामना है उसे कहना है। गौ माता माता लक्ष्मी स्वरूप ही आपके घर में बरकत देंगी और आपको अपना आशीर्वाद प्रदान करेंगी और माता लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करेंगी। हिंदू धर्म में, सनातन धर्म में गौ माता का विशेष रूप से आदर किया जाता है। माना जाता है कि गौ माता में 33 करोड़ देवी देवताओं का वास होता है। यदि हम गौ माता की सेवा करते हैं, नियमित रूप से गौ माता को रोटी खिलाते हैं, उन्हें अन्न खिलाते हैं, तो हमारे जीवन की कामनाएं पूर्ण होती हैं। आपके जीवन की भी यदि कोई कामना है तो इस उपाय को आप अवश्य ही करिएगा। आपके घर में कभी भी धन की कमी नहीं होगी। इसी के साथ में माँ लक्ष्मी को निवास कराने के लिए आप क्या करें, एकादशी के दिन हल्दी के डिब्बे में आपको एक छोटी सी चीज डाल देनी है, जिससे कि माँ लक्ष्मी स्थायी रूप से आपके घर में वास करेंगी और आपके पितरों का भी आशीर्वाद आपको प्राप्त होगा। हल्दी के डिब्बे में जो लाल वाली खड़ी मिर्च आती है, आप लोगों के घर में होंगी, जो लाल वाली जो साबुत खड़ी मिर्च आती है, उसके 5 मिर्चें या फिर एक मिर्च भी आप माता लक्ष्मी का स्मरण कर हल्दी के डिब्बे में आपको छिपा देना है। और जैसे ही आपके घर में कभी भी हल्दी का डिब्बा आधे से कम हो, उसे आप दोबारा से पूर्ण रूप से भर दें। ऐसा माना जाता है कि यदि आपके घर का हल्दी का डिब्बा सदैव भरा रहता है तो उस घर में कभी भी धन की कमी नहीं होती। उस घर में माता लक्ष्मी का वास होता है और भरपूर रूप से धन की धन होता है, कभी भी धन की कमी नहीं होती है। यदि आप भी माता लक्ष्मी को आवास कराना चाहते हैं तो नियमित रूप से शाम को, रात्रि में, शाम को समय यानी कि 6 बजे से रात्रि 8 बजे के बीच में कभी भी आप अपने द्वार पर दीपक जलाना ना भूलें। इस समय यदि हम दीपक अपने मुख्य द्वार पर जलाते हैं तो ऐसा माना जाता है कि इसी समय पर माता लक्ष्मी धरती पर भ्रमण करती हैं और अपने भक्तों के घर जाती हैं, उनके घर उनकी झोली धन धान से भर देती हैं। यदि आप भी अपने घर में माता लक्ष्मी को बुलाना चाहते हैं तो 5 गुलाब के फूल एकादशी के दिन माँ लक्ष्मी के चरणों में अवश्य ही अर्पित करें। उन्हें हल्दी का तिलक लगाएं। माता लक्ष्मी, जो भी भक्त ऐसा करता है सच्चे मन से, माँ लक्ष्मी उसके घर में स्थायी रूप से वास करती हैं। धन्यवाद दर्शकों, यदि वीडियो आपको अच्छा लगा हो, उपाय पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दें। धन्यवाद दर्शकों, जय माँ।